हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि सभी घर पे मस्त होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ क्लास 11 का चैप्टर फर्स्ट Fundamental forces. Okay, हमने इसके पहले दो लेक्चर्स बनाए थे, दो लेक्चर्स पे हमने वीडियो तैयार किया था, जिसमें हमने पहले लेक्चर में Fundamental forces के बारे में हमने इंट्रोडक्शन दिया था और बताया था कि Fundamental forces कितने तरह के होते हैं, जिनमें से हमने चार Fundamental forces बताया था, Gravitational_force, Electromagnetic_force, Weak_nuclear_force and Strong_nuclear_force. Okay, और इन चारों फोर्सेस में से दो फोर्सेस के बारे में हमने बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया था अपने प्रीवियस टू वीडियोस में। अगर आपने उस वीडियोस को नहीं देखा तो एक बार जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, पहले उन दो वीडियोस को देखें तो आपको ये वीडियो बहुत ही बेहतर समझ में आने वाला है। So friends, today I am going to discuss about Weak_nuclear_force and Strong_nuclear_force. Okay, आज हम डिस्कस करेंगे कि Weak_nuclear_force क्या होता है और Strong_nuclear_force क्या होता है। तो चलिए देर ना करते हुए हम देखते हैं पहले Weak_nuclear_force क्या होता है। जनरली एक एक्सपेरिमेंट किया गया था, बीटा डीके कहा गया उस एक्सपेरिमेंट को, या ऐसे कह सकते हो न्यूक्लियर डीके किया गया। जैसे सपोज कर लो कि ये हमारा एक न्यूक्लियस है, ओके, और इस न्यूक्लियस को तोड़ा जा रहा है, या ऐसे कह सकते हो कि अल्फा पार्टिकल्स इसमें पास करा करके इस न्यूक्लियस को क्या किया जा रहा है, ब्रेक किया जा रहा है। आप जानते हैं कि जितने भी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स होते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में न्यूक्लियस को ब्रेक करके एनर्जी रिलीज किया जाता है, ठीक है, और उस एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करते हैं। ओके, क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी कोई न्यूक्लियर डीके होता है तो वहाँ पर tremendous amount of energy release होती है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया, एक न्यूक्लियस ले लिया है और इस न्यूक्लियस को डीके किया जाएगा। ओके, तो जनरली साइंटिस्ट ने क्या किया कि एक न्यूक्लियस लिया और न्यूक्लियस को ब्रेक करते हुए एक एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। और जब उन्होंने इस न्यूक्लियर को डीके कराया तो देखे कि यहाँ से कुछ रेज क्रिएट हुए, ओके, यहाँ से कुछ रेज क्रिएट हुए और इनमें से कुछ रेज पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जा रहे थे, कुछ रेज ऐसे नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जा रहे थे। मतलब इन्होंने क्या किया कि जो रेज क्रिएट हुए उन रेज को एनालाइज करने के लिए इन्होंने यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक प्लेट्स लगा दिए, या ऐसे कह सकते हो इलेक्ट्रिक प्लेट लगा दिए, जिनमें से एक प्लेट जो है इसका टर्मिनल कैसा है, नेगेटिव टर्मिनल है, और जो दूसरा प्लेट है, दूसरा प्लेट पॉजिटिव नेचर का है, ठीक है। तो साइंटिस्ट ने क्या देखा कि मैक्सिमम रेज इधर जा रहे थे, कुछ, अ, ऐसे कह सकते हो कुछ रेज जो है इधर, अ, नेगेटिव की तरफ जा रहे थे, और उन रेज में से कुछ रेज ऐसे थे जो पॉजिटिव की तरफ जा रहे थे, एंड कुछ रेज ऐसे थे जो ऐसे सीधे निकल गए, ना तो ये पॉजिटिव की तरफ गए और ना ही नेगेटिव की तरफ गए। ओके, फिर साइंटिस्ट ने इन रेज को कुछ नाम दिया। इन रेज को देखो कौन सा नाम दिया, जो रे नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जा रहा था इस रे को बोला गया अल्फा रे। ओके, इस रे को क्या बोला गया, अल्फा रे। और जो रे पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जा रहे थे उन रेज को बोला गया बीटा रेज। और जो ना तो पॉजिटिव की तरफ गए ना ही नेगेटिव की तरफ गए उन रेज को बोला गया gamma rays. Okay, so these rays are called gamma rays.
तो साइंटिस्ट ने कहा कि जब भी हम न्यूक्लियर डीके करेंगे तो न्यूक्लियर डीके करते वक्त तीन तरह के रेज क्रिएट होंगे। एक अल्फा रे जो कि पॉजिटिव नेचर का होगा, दूसरा बीटा रे नेगेटिव नेचर का होगा और तीसरा गामा रे, इसका कोई भी चार्ज नेचर नहीं होगा, यानी कि ये सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्म ऑफ एनर्जी होगा, ना ये पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जाएगा और ना ही नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाएगा, ठीक है, यानी कि ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। तो, तो आपने देखा कि जो अल्फा रेज होता है, अल्फा रेज पॉजिटिव नेचर का होता है, ओके। बीटा रेज कैसे होते हैं? बीटा रेज जो होते हैं वो नेगेटिव नेचर के होते हैं क्योंकि बीटा रेज पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जा रहे हैं। और जो गामा रेज होते हैं, गामा रेज न्यूट्रल होता है, ना तो ये पॉजिटिव होते हैं और ना ही नेगेटिव होते हैं, मतलब ये न्यूट्रल होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर सब चीज़ तो ठीक था, एक्सपेरिमेंट बहुत ही अच्छा था क्योंकि न्यूक्लियस तोड़ा गया था और tremendous amount of energy release हुई थी, वहाँ पे कुछ रेज क्रिएट हुए थे। लेकिन एक बहुत ही कठिन और अच्छा सवाल यहाँ पर आया साइंटिस्ट के दिमाग में, शायद आपके दिमाग में भी ये सवाल आया होगा कि अगर हम न्यूक्लियर डीके करते हैं, न्यूक्लियर डीके करने का सेंस क्या हुआ कि एक न्यूक्लियस में ज़रा सोचो कि क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। एक न्यूक्लियस के अंदर हम जानते हैं कि प्रोटॉन पाया जाता है और न्यूट्रॉन पाया जाता है। वैसे तो और भी कई सारे पार्टिकल्स हैं, जैसे बोसान है, मेसॉन है, बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, लेकिन फिलहाल अगर हम आपके लेवल की बात करें तो आपके लेवल पे आप यही पढ़े हैं कि एक न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन पाया जाता है एंड न्यूट्रॉन पाया जाता है। प्रोटॉन कैसे चार्जेज होते हैं? प्रोटॉन जनरली पॉजिटिव चार्ज होते हैं और न्यूट्रॉन न्यूट्रल होता है, उसका ना तो कोई पॉजिटिव चार्ज का नेचर होता है और ना ही नेगेटिव नेचर होता है। तो ज़रा सोचो कि पॉजिटिव रे क्रिएट हुए, ये तो समझ में आया कि हाँ अल्फा रेज पॉजिटिव नेचर के हैं क्योंकि इसमें प्रोटॉन पाया जाता है। गामा रेज भी समझ में आया कि गामा रेज न्यूट्रल क्यों है, क्योंकि इसमें न्यूट्रॉन पाया जाता है न्यूक्लियस के अंदर। जरा सोचो कि ये बीटा रे कहाँ से आया भाई? बीटा तो नेगेटिव पार्टिकल होता है और क्योंकि ये किध-, किधर जा रहा है, पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, मीन्स ये श्योर है कि बीटा किस नेचर का होगा, नेगेटिव नेचर का होगा, तभी तो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। ओके, अब जरा सोचो कि जब न्यूक्लियर डीके हुआ, न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, न्यूक्लियस में सिर्फ और सिर्फ प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है, तो ये नेगेटिव पार्टिकल कहाँ से आया? फिर साइंटिस्ट के मन में एक सवाल आया कि पॉजिटिव ऑलरेडी ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव तो क्रिएट कर नहीं सकता, मीन्स ये श्योर है कि न्यूट्रॉन ही टूटा होगा। ओके, और न्यूट्रॉन जब टूटेगा तो एक पॉजिटिव पार्टिकल और एक नेगेटिव पार्टिकल बना सकता है। ओके, और फिर साइंटिस्ट ने क्या कहा कि जब भी एक न्यूट्रॉन टूटेगा, जब भी एक न्यूट्रॉन टूटेगा तो एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन एंड एक एंटी न्यूट्रिनो तैयार होगा। ओके, एंटी न्यूट्रिनो क्या है? ये जो है फॉर्म ऑफ एनर्जी है। ओके, और एक जो कि यहाँ पे गामा रेज आपको जो दिखाई दे रहा है वही एंटी न्यूट्रिनो, अ, हैं जो कि गामा रेज क्रिएट किए हुए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक न्यूट्रॉन टूटा, एक न्यूट्रॉन के टूटने पर एक इलेक्ट्रॉन बना, एक प्रोटॉन बना एंड एंटी न्यूट्रिनो बना, यानी कि कुछ एनर्जी रिलीज हुआ। अब सवाल ये पैदा हुआ कि यदि न्यूट्रॉन टूटा, न्यूट्रॉन के टूटने पर एक इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ, एक प्रोटॉन रिलीज हुआ एंड कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हुई, तो जाहिर सी बात है कि जब सारे एक साथ कंबाइंड हुए होंगे तो वहाँ पर भी कुछ एनर्जी लगा होगा या वहाँ पर भी कुछ फोर्स होगा जो उनको एक साथ होल्ड किया होगा। ओके, न्यूट्रॉन, जरा सोचो कि इस इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन को एक साथ होल्ड करके न्यूट्रॉन बनाने के लिए भी क्या कुछ एनर्जी लगी होगी, क्या कुछ फोर्स रहा होगा। ओके, जाहिर सी बात है कि जब तक कोई फोर्स नहीं होगा तब तक ये मिल करके न्यूट्रॉन नहीं बना सकते and that force is called weak nuclear force. लगभग आपको क्लियर हो गया होगा कि Weak nuclear force क्या होता है। Weak nuclear force is a type of force which combine electron, proton and anti neutrino together and form a neutron. Okay, या ऐसे कह सकते हो कि जो न्यूट्रॉन होता है, न्यूट्रॉन जनरली इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और एंटी न्यूट्रिनो से मिलकर बना होता है। यानी कि जब भी न्यूक्लियर डीके होगा तो न्यूक्लियर डीके के केस में न्यूट्रॉन जब टूटेगा तो electron, proton and anti neutrino बनाएगा। तो जाहिर सी बात है कि ये पहले से एक साथ कंबाइंड हुए होंगे और जिस फोर्स के कारण ये आपस में कंबाइंड हुए रहते हैं उस फोर्स को हम बोलते हैं Weak nuclear force. ओके, अब कुछ बेसिक बातें बताते हैं Weak nuclear force के बारे में। जनरली जो Weak nuclear force होता है, weak nuclear force second weakest force होता है, सेकंड वीकेस्ट फोर्स होता है। आप कहोगे सेकंड वीकेस्ट फोर्स यानी फर्स्ट वीकेस्ट फोर्स कौन होता है? हमने पहले वीडियो में ही बताया था कि जो हमारा, अ, फर्स्ट वीकेस्ट फोर्स यानी ऐसे सिंपली कह सकते हो वीकेस्ट फोर्स जो होता है, वीकेस्ट फोर्स Gravitational_force होता है। Okay, gravitational force is the weakest force. Okay, gravitational force जो होता है वो वीकेस्ट फोर्स होता है एंड Weak nuclear force क्या होता है? सेकंड वीकेस्ट फोर्स होता है। दूसरी बात क्या है कि इसका रेंज सारे फोर्सेस के अपेक्षा सबसे कम होता है। यानी कि जो Weak nuclear force है, Weak nuclear force का range generally ten to the power minus fifteen metre से ten to the power minus sixteen metre तक होता है। अब जरा सोचो कि एक न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन पाया जाता है, मीन्स इट्स श्योर कि इसका साइज, इस न्यूट्रॉन का साइज न्यूक्लियस के साइज से छोटा होगा, तभी तो न्यूक्लियस के अंदर एडजस्ट कर लेता है। और इस न्यूट्रॉन में लगने वाला फोर्स Weak nuclear force है, मीन्स इसका range ten to the power minus fifteen metre से लेकर ten to the power minus sixteen metre तक होता है। ठीक है, तो इसका रेंज जो है शॉर्टेस्ट रेंज है। और इसका अगर आप स्ट्रेंथ की बात करें, फोर्स के स्ट्रेंथ की बात करें, तो जो Weak nuclear force है, weak nuclear force second strongest force होता है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं Strong nuclear force की ओर।
So guys, what do you mean by strong nuclear force? Strong nuclear force क्या होता है? जनरली इसके नेम से ही क्लियर है, स्ट्रांग यानी कि बहुत ज़्यादा ताकतवर होगा। स्ट्रांग मतलब क्या है? बहुत ज़्यादा ताकतवर होगा। और न्यूक्लियर मतलब क्या हो गया कि न्यूक्लियस के अंदर लगता होगा। और फोर्स का मतलब क्या हो गया? फोर्स, यानी कि वह फोर्स जो किसी भी एटम के न्यूक्लियस के अंदर रखता है उस फोर्स को स्ट्रॉन्गेस्ट न्यूक्लियर फोर्स, या ऐसे कह सकते हो कि स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स बोलते हैं, which is strongest in nature. Okay, so इसको हम एक परफेक्ट डेफिनेशन देते हैं कि स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स क्या है। It is a type of force which act inside of the nucleus and hold proton and neutrons together. ठीक है, यहाँ जैसे मैंने यहाँ पर एक कंट्राडिक्शन बताया कि न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन नहीं होता, उसके बावजूद भी नेगेटिव पार्टिकल क्रिएट होते हैं। ओके, वैसे ही यहाँ पर भी एक सोचने वाली बात है, आपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के बारे में पढ़ा है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स क्या बताता है? जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स था वो ये बता रहा था कि जो लाइक चार्जेज होते हैं, मतलब प्लस प्लस हो गया या फिर माइनस माइनस हो गया, जो लाइक चार्जेज होते हैं, लाइक चार्जेज हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं? रिपेल करते हैं। और जो अनलाइक चार्जेज होते हैं, मीन्स प्लस माइनस या फिर कह सकते हो माइनस प्लस, वो हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं बच्चों? अट्रैक्ट करते हैं। ओके, ये हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं? अट्रैक्ट करते हैं। यानी कि लाइक चार्जेस हमेशा एक दूसरे को रिपेल करते हैं। और हम जानते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर सिर्फ प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन ही पाया जाता है। ओके, न्यूक्लियस के अंदर सिर्फ प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन पाया जाता है। मतलब ये हुआ कि प्लस प्लस चार्ज एक न्यूक्लियस के अंदर होगा और न्यूक्लियस का साइज एटम के साइज से एक लाख गुना छोटा होता है। मतलब अगर साइज ऑफ न्यूक्लियस की बात करें तो ten to the power minus fifteen metre size of nucleus होता है और जो एटम का साइज होगा ten to the power minus ten metre होता है। ठीक है, तो एटम के साइज से जो न्यूक्लियस का साइज है एक लाख गुना छोटा होता है। तो जरा सोचो कि वो प्रोटॉन कितने ज़्यादा क्लोजर होंगे और न्यूक्लियस कितना ज़्यादा डेंस नेचर का होगा। ओके, लेकिन हम जानते हैं कि प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज, दूसरा प्रोटॉन भी पॉजिटिव चार्ज और पॉजिटिव पॉजिटिव के बीच में रिपल्सन होता है, so they must repel to each other. Okay, सारे के सारे प्रोटॉन को एक दूसरे को रिपेल करना चाहिए। और यदि ऐसा होता, यदि रिपल्सन होता प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में, तो न्यूक्लियस का बन पाना पॉसिबल नहीं था, क्योंकि सारे के सारे प्रोटॉन एक दूसरे को रिपेल करके दूर चले जाते हैं। ओके, यानी कि जाहिर सी बात है कि कोई ना कोई फोर्स ऐसा वहाँ पे अवेलेबल है जो उन प्रोटॉन्स को रिपेल नहीं करने दे रहा है और उसका वैल्यू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की अपेक्षा बहुत ज़्यादा होगा। And that force is called strong nuclear force. Okay, तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स क्या है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स वह फोर्स होता है जो न्यूक्लियस को बनाने का काम करता है, यानी कि ये प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन को, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन को एक साथ कंबाइंड करने का काम करता है inside of the nucleus. Okay, इसके बारे में कुछ खास बातें बताते हैं। जो Strong_nuclear_force होता है, Strong_nuclear_force स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होता है। Strong_nuclear_force क्या होता है? स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होता है। दूसरा, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स से 100 टाइम्स अधिक होता है, ठीक है, 100 टाइम्स ग्रेटर होता है, greater than electromagnetic force. Okay, तीसरी बात क्या है, इसका जो रेंज है, इसका रेंज बहुत कम होता है, यानी कि ten to the power minus fifteen metre तक का ही रेंज होता है। और मोस्ट प्रोबेबल चांस में Strong_nuclear_force हमेशा प्रोटॉन प्रोटॉन को, या ऐसे कह सकते हो जो उसके पार्टिकल्स हैं उन पार्टिकल्स को अट्रैक्ट कराने का काम करता है। बहुत ही कम ऐसे चांसेस, यानी कि जब वो बहुत ज़्यादा क्लोजर हो जाएंगे, इसका भी एक लिमिट है, उस लिमिट से ज़्यादा जब क्लोजर हो जाएंगे प्रोटॉन तभी जाके उनमें रिपल्सन हो सकता है, नहीं तो कह सकते हो क्या कि ऑलवेज अट्रैक्ट कराने का काम करता है Strong_nuclear_force. ओके, चौथा क्या है कि जो Strong_nuclear_force होता है वो नॉन कंजर्वेटिव नेचर का होता है। नॉन कंजर्वेटिव नेचर का होने का मतलब क्या है कि ये इनिशियल या फाइनल पोजीशन पर डिपेंड नहीं करता, मतलब पूरे न्यूक्लियस में लगभग एक बराबर Strong_nuclear_force लगता है। और लास्ट बात बता दूं आपको कि ये सेंट्रल फोर्स नहीं होता, ये सेंट्रल फोर्स नहीं, यानी कि नॉन सेंट्रल फोर्स होता है। ओके, जो हमारा Strong_nuclear_force है वो नॉन सेंट्रल फोर्स होता है, मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ न्यूक्लियस के सेंटर में लगे, क्योंकि ये पूरे के पूरे न्यूक्लियस में लगभग एक बराबर लगता है। ठीक है, तो आपको आशा करते हैं कि ये चारों Fundamental_forces समझ में आए होंगे। इसमें मैं एक और चीज़ बताता हूँ कि इसके स्ट्रेंथ का जो ऑर्डर होता है, जनरली जो हमारा Gravitational_force है, इसके बाद में कौन आता है, Weak_nuclear_force आता है, फिर कौन आता है, Electromagnetic_force आ गया, और उसके बाद में कौन होता है, Strong_nuclear_force हो गया। ठीक है, और इसका जो रेशियो देखोगे तो रेशियो जनरली आएगा one ratio ten to the power twenty six. देखो जो हमारा Weak_nuclear_force है, Weak_nuclear_force Gravitational_force से ten to the power twenty six times अधिक होता है। Electromagnetic_force इससे, Gravitational_force से ten to the power thirty six times अधिक होता है, and Strong_nuclear_force ten to the power thirty eight times अधिक होता है। तो ये इनके स्ट्रेंथ का रेशियो हमने यहाँ पे बता दिया कि चारों के चारों Fundamental_forces का स्ट्रेंथ का रेशियो क्या होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का हमारा वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और आप समझ गए होंगे कि Weak_nuclear_force क्या होता है एंड Strong_nuclear_force क्या होता है। सो, मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, और अगले वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ कंजर्वेशन, लॉ ऑफ कंजर्वेशन के बारे में। ठीक है, law of conservation of mass, law of conservation of linear momentum, law of conservation of energy, इन सब चीज़ों के बारे में मैं बताऊंगा। तो तब तक आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलना यार। आपका एक लाइक हमारे कॉन्फिडेंस को और बढ़ाता है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें, क्योंकि मैं आपको एक प्रॉपर सीक्वेंस में वीडियो देने वाला हूं।
और सारे के सारे NCERT के टॉपिक्स को कवर करने वाला हूं दोस्तों। तो तब तक के लिए विदा लेते हैं। Thank you, bye bye.